हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू आर चैनल नीरज कुखिंग ब्लॉक्स तो यहां हम लोग पहुच चुके हैं मंगल नाथ मंदी और यहां पे मंगल दोस्ट जिसका रहता है वो लोग यहां पुजा करवाते हैं तो फ्रेंड्स वीडियो बनाना एलाव नहीं था इसलिए मैंने यहां पिक लगा दिया हैं मंगल नाथ का दर्शन आप लोग कर लिजिएगा और यहां से दर्शन करने के बाद हम लोग पहुच चुके संदापनी आश्रम जहां सुदामा क्रिष्ण और बलराम ने शिक्षा ली थी जिस आश्रम में कहा जाता है कि इसी आश्रम में उन्होंने शिक्षा ली थी और यहां हम दो चल रहे हैं गोमती कुंड जैसा कि आप लोग पढ़ पा रहे होंगे गोमती कुंड यह है ऐसा कहते हैं कि गुरु संदापनी ब्यास अपने योगे बिद्या के द्वारा गोमती नदी में असनान आदी के लिए द्वारी का नगरी जाय करते थे तो भगवान स्री कृष्ण की आत्मा को बड़ा ही कष्ट होता था कि गुरुवर को प्राता इतनी दूरास नान के लिए जाना पड़ता है तब भगवान स्री कृष्ण ने अपने सकती से गोमती गंगा का जल इस सरोहर में परवाहित किया वहां बहुत बड़ा जलाशय बन गया जिसे गुमती कृष्ण का नाम दिया गया ये कृष्ण 125 फीट गहरी है और इसमें से जो पानी निकलने का स्रोहर है वह गोमुखी है नीसे गाय का मुख है और उसके मुख से पानी आता है भगवान सिरी कृष्ण के आशिरवाद से ये हकुंड आज तक नहीं सुखा इसमें पानी सरवदा रहता है तो आपने वीडियो में देखा होगा कि मैंने कुछ पिक्चर भी लगाये थे अपनी फैमली पिक की आई होब आप सबको पसंद आएगी तो वहाँ से दर्शन करने के बाद हम लोग पहुँच चुके हैं महा काल का मंदिर तो फ्रेंड्स ये है कॉरिडोर या कॉरिडोर करीम 900 मीटर से ज्यादा लंबा है जो पुरानी रूदर शागर जील के चारो और फैला हुआ है वार तो अंदर कैमरा ले जाना एलाओड नहीं है मोबाइल पहले ही जमा कर लिया जा रहा था तो इसलिए मैंने कुछ कॉरिडोर का वीडियो सूट किया है आई होप आप सबको पसंद आएगी ये वीडियो फ्रेंट्स यहाँ जाने के बाद एक अलग ही सुकून मिल रहा था अलग ही सांती थी बहुत बहुत अच्छा लग रहा था ऐसा लग रहा था जैसे साक्षात भगवान जी का दर्शन हम लोगों ने किया यहां बच्चों का खेलना सुरू हो गया है इदा इदा कोरीडोर के पास एक रूद्रशागर जील है बहुत यह अच्छा भीव था तो फाइनली हम लोग अब दर्शन के लिए जाएंगे और कैमरा को करेंगे ओफ जब हम लोग दर्शन करके आएंगे तब मैं वीडियो आपको शूट करूँगी बाहर का तो कुछ दिखाऊंगी यहां पर हम लोगों का दर्शन हो चुका है और हम लोगों ने सुचा कुछ फोर को सूट कर लिया जाएंगे कि आएंगे दर्शन करके देखा दिखा प्र इन वाल शुटेएंगे यहां जाएंगे तुका है प्लिए तुका हो लोगों उपधा, जाएंगे आएंगे लोगों अरड़ार दिखान के था है यहां बहुत बड़ी-बड़ी मूर्तियां बनी हुई थी यह है बजरंग बले की बड़ी सी मूर्ति बहुत बहुत ही प्यारी यह मूर्ति लग रही थी कोरिडोर बहुत लंबा है चारोर तरह बड़ी-बड़ी मूर्तियां बनी हुई है और यह मूर्तियां रात में लेखने में बहुत ही प्यारी लगती है मैं कुछ रात का वीडियो दिखाऊंगे आपको पर यह नाइट भ्यू तो नाइट में और ही ज्यादा अच्छा लग रहा था दिन से भी ज्यादा अच्छा रात में लग रहा था चारो तरफ लाइट और लाइट भी बहुत ही प्यारा लाइट का डेकोरेशन उन्होंने किया है तो फ्रेंड्स मैं आपको यह बता दूं कि आपको अगर सीलिंग का अहुशेक करना है तो आपको साड़ी में जाना होगा अगर आप जेंस हैं तो आपको धोती में जाना होगा गरब ग्रे में जाना होगा तो तो ये थी हमारी कुछ तस्वीर है तो कैसी लगए आपको मेरी ये वीडियो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें झाल झाल